Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम करेंगे Income Tax का section 32 जो है depreciation. ये सेक्शन PGBP का बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि जब भी हम कोई बिजनेस रन करते हैं, चाहे एज अ प्रोप्राइटर करें, चाहे एज अ पार्टनर करें, चाहे एज अ कंपनी और या फिर कोई और बिजनेस फॉर्म, तो जो भी हमारी फिक्स्ड एसेट्स होती हैं हम उन पर depreciation क्लेम करते हैं। और depreciation से क्या होता है कि जो भी हमारा प्रॉफिट होता है वो रिड्यूस हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी जो टैक्स लाइबिलिटी होती है वो भी रिड्यूस हो जाती है। अभी तक जिस तरीके से हम अकाउंट्स में depreciation की कैलकुलेशन करते आए हैं और अभी हम जो Income Tax में depreciation की कैलकुलेशन सीखेंगे वो दोनों काफ़ी डिफरेंट है। तो Income Tax के अपने ही अलग प्रोविजंस हैं depreciation को लेके जो बताए गए हैं section 32 में। तो देखिए, सबसे फर्स्ट है कंडीशंस टू क्लेम depreciation. तो Income Tax ने कुछ कंडीशन स्पेसिफाई की है कि अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो ही हम अपने PGBP में depreciation को क्लेम कर पाएंगे, अदरवाइज हम depreciation क्लेम नहीं कर सकते। तो सबसे फर्स्ट है assessee must be the owner of the asset, registered owner need not to be necessary. इसका मतलब है कि अगर आपको depreciation क्लेम करना है तो आपको उसका ओनर होना जरूरी है। अब यहाँ पे उन्होंने बोला है कि रजिस्टर्ड ओनर नहीं होंगे तो भी चलेगा। अब इसका क्या मतलब है? अब कई बार क्या होता है कि हम लोग एसेट्स को लीज पे लेते हैं, जिस पे हमें एसेट को यूज करने का राइट तो मिल जाता है और साथ ही साथ हम अपने लीज रेंटल्स जो होते हैं वो पीरियोडिकली पे करते रहते हैं। तो अकाउंट्स में हमने देखा था कि अगर वो ऑपरेटिंग लीज है तो लेसर जो होता है वो उसका depreciation क्लेम करता है, और if it's a financial lease तो हमारा जो लेसी होता है वो depreciation क्लेम करता है। बट Income Tax अकाउंट्स को नहीं मानता। Income Tax वाले कहते हैं कि जो भी लीज हो आपकी, चाहे फाइनेंशियल लीज हो, चाहे ऑपरेटिंग लीज हो, चाहे सेल एंड लीज हो, कोई भी तरीके की लीज हो, जो भी लेसर होगा सिर्फ वही depreciation क्लेम करेगा और कोई नहीं करेगा। तो be it a financial lease और an operating lease doesn't make any difference, हमेशा लेसर ने ही depreciation क्लेम करना है। क्योंकि देखो लेसी जो होगा वो अपनी बुक्स में ऑलरेडी अपना जो रेंटल पेमेंट्स वो कर रहा है, पीरियोडिकली पेमेंट्स जो कर रहा है लीज रेंटल्स की, वो तो अपनी बुक्स में क्लेम कर ही रहा है। अब आप उसको लीज रेंटल्स का भी क्लेम दे रहे हो, साथ साथ आप उसको depreciation भी दोगे तो उसको तो डबल एडवांटेज मिल जाएगा। तो इसलिए उन्होंने बोला कि चाहे आप लेसर हो चाहे आप लेसी हो, हमें फर्क नहीं पड़ता, हम ये जो depreciation है हम सिर्फ लेसर को ही देंगे और किसी को नहीं देंगे। अब नेक्स्ट होता है हायर परचेज। हायर परचेज में आपको पता है कि हम क्या करते हैं कि किसी भी एसेट को हम परचेज करते हैं हायर परचेज सिस्टम पे, और हम उसके जो ओनर होते हैं वो तब तक नहीं बनते जब तक कि हमारी लास्ट इंस्टॉलमेंट पे ना हो जाए। तो हायर परचेज करते टाइम जो हमारी इंटेंशन होती है वो क्या होती है कि हम उसके ओनर बनेंगे। तो हायर परचेज अग्रीमेंट्स के लिए जो depreciation क्लेम कर सकता है वो सिर्फ हायर परचेजर कर सकता है, हायर वेंडर अपनी एसेट्स के ऊपर depreciation क्लेम नहीं कर सकता। तो लीज है तो लेसर को मिलेगा, हायर परचेज है तो हायर परचेजर को मिलेगा।
नेक्स्ट है co owner can claim depreciation to the extent of value of the asset owned by each co owner. अब देखिए कई बार क्या होता है कि एसेट जो होती है वो दो लोग मिलकर परचेज करते हैं, तो इन दैट केस depreciation किसको मिलेगा? तो Income Tax कहता है कि भाई देखो जितना तुम्हारा शेयर है उतना depreciation मिलेगा। तो अगर तुम्हारा 50-50% शेयर है उस एसेट के अंदर तो तुम्हें जो depreciation मिलेगा वो 50-50% मिलेगा। अगर तुम्हारा 60-40 का रेशियो है तो हम depreciation भी 60-40 के रेशियो में क्लेम करने देंगे। नेक्स्ट है asset must be used for the purpose of business और प्रोफेशन। अब ये पॉइंट कहता है कि आपकी जो एसेट है वो आपको बिजनेस या प्रोफेशन के लिए यूज करनी है। अब ऐसा नहीं है कि आपके घर की एसेट्स है और आप कह रहे हो सर मुझे इस पर depreciation क्लेम करना है, तो यानी कि आपको depreciation उन्हीं एसेट्स पे मिल पाएगा जो कि आपने बिजनेस या फिर अपने प्रोफेशन को रन करने के लिए यूज की है। लास्ट है asset must be use during the previous year. इसका मतलब कि आपने जो एसेट है अगर आप जिस ईयर में उसको यूज करोगे आपको उसी ईयर में depreciation मिलेगा। यानी कि अगर आप अपनी एसेट परचेज करते हो लेकिन आपने अभी तक उसको यूज करना स्टार्ट ही नहीं किया तो फिर no depreciation shall be provided, आपको उस साल का कोई भी depreciation नहीं मिलेगा। बट जिस साल से आप depreciation, जिस साल से आप अपनी एसेट को यूज करना स्टार्ट करोगे उस साल से आपका depreciation क्लेम करना भी स्टार्ट हो जाएगा, अदरवाइज आपको नहीं मिलेगा। अब क्वेश्चन आता है कि एक्टिव यूज या पैसिव यूज। अब देखिए एक्टिव यूज क्या होता है? एक्टिव यूज होता है कि जब आप किसी एसेट को रेगुलरली यूज करते हो, जैसे कि आपके पास मशीन है, प्लांट है आपके पास, या कोई मोटर व्हीकल है, एसी है, एसी है, टेलीविजन है, एलसीडी है, कंप्यूटर सिस्टम्स है, तो अगर आप उनको रेगुलर बेसिस पे यूज करते हो तो उसे हम बोलते हैं एक्टिव यूज। दूसरा होता है पैसिव यूज। पैसिव यूज का मतलब होता है रेडी टू यूज, यानी कि आप अपनी एसेट को लेके आए, आपने उसको अनपैक किया, आपने उसकी फिटिंग वगैरह कराई, लेकिन आप अभी उसे यूज नहीं कर पा रहे क्योंकि अभी तक उसकी जो नीड है अराइज नहीं हुई, लेकिन आपने इमरजेंसी के केस में आपने उसको स्टैंड बाय पे रखा है। फॉर एग्जाम्पल फायर एक्सटिंग्विशर। अब ऐसा तो नहीं है फायर एक्सटिंग्विशर है तो आप उसे डेली के डेली यूज करोगे, तो depreciation चाहिए तो हम क्या करेंगे? ऐसा तो नहीं है कि खुद ही आग लगाएंगे और खुद ही बुझाएंगे और कहेंगे कि it is actively use in the business. तो हमने अपनी एसेट को यूज करने के लिए रेडी रखा है, लेकिन अभी तक ऐसी सिचुएशन अराइज नहीं हुई कि हम उसको यूज कर पाए, तो उसे हम बोलते हैं पैसिव यूज या फिर रेडी टू यूज। तो अगर आपकी एसेट जो है वो ऐसी है जो कि आपको उसकी ऐसी कंडीशन ही नहीं है कि अभी तक आप उसको यूज करना स्टार्ट कर पाओ, तो पैसिव यूज भी चलेगा। बट अगर मशीन आप लेके आते हो और आपने अभी तक उसको यूज करना ही स्टार्ट नहीं किया तो वो कोई पैसिव यूज में नहीं चलेगा, उसमें आपको एक्टिवली यूज करोगे तो ही आपको depreciation मिलेगा। तो depending upon the type of asset आपका एक्टिव यूज होगा कि पैसिव यूज होगा वो डिपेंड करता है कि आपकी एसेट कौन से टाइप की है। नेक्स्ट है types of asset. Income Tax ने depreciation के कैलकुलेशन के लिए एसेट्स को दो टाइप्स में क्लासीफाई किया है। First one is the intangible asset और second one is the tangible asset. Intangible में उन्होंने बोला कि इंटेंजिबल एसेट्स कौन सी होती हैं, जैसे कि नो how हो गया, patents, copyright, trademark, licence, franchisee या फिर किसी भी और तरीके की जिससे हमें कमर्शियल राइट्स मिलते हैं किसी भी बिजनेस के, तो उसे हम बोलते हैं इंटेंजिबल एसेट। सेकेंड हो गया टेंजिबल एसेट। टेंजिबल एसेट्स में उन्होंने ब्रॉडली क्लासीफाई किया है बिल्डिंग, फर्नीचर या फिर प्लांट एंड मशीनरी। तो ये तीन टाइप्स की एसेट्स जो है उन्होंने टेंजिबल एसेट्स के अंदर बताई हैं।
नेक्स्ट है रेट्स ऑफ Depreciation. अब देखिए, जब हम अकाउंट्स में Depreciation कैलकुलेट करते थे तो हमारी मर्जी होती थी कि हम कौन सा रेट ऑफ Depreciation लगाना चाहते हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन कि हमारी एसेट की कॉस्ट कितनी है, वो कितने उसकी यूजफुल लाइफ है, उसकी सैल्वेज वैल्यू हमने कितनी सोची है, एक्सपेक्टेड सैल्वेज वैल्यू, उसके अकॉर्डिंग हम Depreciation कैलकुलेट करते थे। बट Income Tax ने अपने जो Depreciation के रेट्स हैं वो ऑलरेडी स्पेसिफाई कर दिए कि अगर आपकी ये वाली एसेट है तो आपका इतना ही Depreciation होगा, अगर आप अपनी मर्जी से Depreciation चार्ज करोगे तो हम उसको डिसअलाउ कर देंगे। तो अकाउंट्स में आप जो मर्जी Depreciation लगाओ, लेकिन Income Tax की कैलकुलेशन के लिए हमें यही रेट ऑफ Depreciation यूज करना होता है। तो देखिए, सबसे पहला इन्होंने बोला था मैंने कि जो टेंजिबल एसेट्स में सबसे फर्स्ट होता है वो होता है बिल्डिंग। तो बिल्डिंग में उन्होंने उसको तीन पार्ट्स में क्लासीफाई किया है, residential, purely temporary erections such as wooden structure और अदर बिल्डिंग्स। तो रेजिडेंशियल बिल्डिंग हो गई जिसमें रहने के लिए यूज होती है। तो अगर जो बिजनेस है उसने कोई ऐसी रेजिडेंशियल बिल्डिंग जो है वो बनाई है अपने बिजनेस, अपने सॉरी अपने पार्टनर्स के लिए या फिर अपने जो वर्कर्स हैं उनके लिए कि वो रेजिडेंशियल पर्पस के लिए यूज करेंगे, या किसी ने क्वार्टर्स बनवा दिए, तो उस तरीके की अगर आपकी बिल्डिंग है जो रेजिडेंशियल पर्पस के लिए आप उसे यूज कर रहे हो तो वहां पे जो रेट ऑफ Depreciation रहेगा वो फाइव परसेंट रहेगा। नेक्स्ट है purely temporary erection such as wooden structure. अब देखिए, हमें क्या करना होता है कि कई बार अपनी जो मेन बिल्डिंग होता है उसको सपोर्ट करने के लिए, उसको कंस्ट्रक्ट करने के लिए हमें उसके पास में एक वुडन स्ट्रक्चर क्रिएट करना पड़ता है जो हमारी मेन बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन में हेल्प करता है। और जब हमारी बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाती है तो हम उस वुडन स्ट्रक्चर को जो है वो डिमोलिश कर देते हैं। तो अगर आपकी ऐसी बिल्डिंग है तो उस पर आपको Depreciation मिलेगा फोर्टी परसेंट इन वन ईयर। तो forty percent, forty percent and then last में हमें ट्वेंटी परसेंट मिल जाएगा, जिससे हमारी एसेट जो है वो पूरी डेप्रिशिएट हो जाएगी। और लास्ट वन है अदर बिल्डिंग्स, यानी कि जो ऐसी बिल्डिंग्स जो ना तो पार्ट वन में आई है ना ही पार्ट टू है, तो वो हमारी जो सी भी बिल्डिंग बचेगी उसके ऊपर हमें Depreciation लगाना होगा at the rate of ten percent. Next category है फर्नीचर की। तो फर्नीचर के साथ इन्होंने फिक्सचर्स भी रखे हैं, फर्नीचर के साथ इन्होंने फिटिंग्स भी रखी है, तो इसके ऊपर हमारा टेन परसेंट का Depreciation रहेगा। फर्नीचर आपको पता है जो भी होता है, सोफा, टेबल, बेड वगैरह। एंड फिटिंग्स होती हैं कि जो भी हम लकड़ी की या किसी भी चीज़ की हम फिटिंग कराते हैं अपनी शॉप में या अपने प्लेस ऑफ बिजनेस में, तो वो वाली फिटिंग्स भी काउंट होंगी। लास्ट कैटेगरी है हमारी plant and plant and machinery की, जो हमारी टेंजिबल एसेट्स में आती है। तो इन्होंने इसको काफ़ी सारे टाइप्स में क्लासीफाई किया है प्लांट एंड मशीनरी को। सबसे फर्स्ट है मोटर व्हीकल। मोटर व्हीकल देखिए दो टाइप्स के होते हैं। अगर तो आपका जो बिजनेस है वो मोटर व्हीकल्स को चलाना है, जैसे कि ओला हो गया, उबर हो गया, या कोई आप बसेस चलाते हो या आप कोई वैन चलाते हो, तो अगर आपका ऐसा बिजनेस है तो उस केस में जो रेट ऑफ Depreciation रहेगा वो थर्टी परसेंट रहता है। लेकिन जो मोटर व्हीकल का बिजनेस था वो काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन था, तो निर्मला सीतारमन जी ने एक अमेंडमेंट किया और उन्होंने बोला कि अगर आप अपनी एसेट जो है, यानी कि जो मोटर व्हीकल है, अगर आप ट्वेंटी थर्ड अगस्त टू थाउजेंड नाइनटीन से <coughs> को एक्वायर करते हो और थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 तक acquire and put to use करोगे तो हम आपको हायर रेट ऑफ depreciation देंगे जो कि 45% हो जाएगा। तो अगर उससे पहले की एसेट है एक्वायर तो आपने 30% लगाना है, लेकिन अगर आपने इस टाइम पीरियड में अपनी एसेट को एक्वायर किया और पुट टू यूज भी किया तो फिर आपको हायर रेट से depreciation मिलेगा 45%। बाकी जो भी मोटर व्हीकल बचेगी जो कि हम बिजनेस के लिए यूज करते हैं, जैसे हमारे एम्प्लॉयज को कहीं आने जाने के लिए या फिर कार, स्कूटर, बाइक कुछ भी हमारे बिजनेस के लिए यूज होती है तो हम उसमें 15% depreciation देंगे। और सेम अगर आपने उसको acquired and put to use किया तो हम आपको 30% की रेट से depreciation देंगे। तो ध्यान रखना है क्वेश्चन करते टाइम कि आपकी एसेट की जो एक्विजिशन डेट है वो क्या है, वो आपने ध्यान रखना है। अगर एक्विजिशन डेट जो है वो इस टाइम पीरियड में आ रही है तो higher rate of depreciation, otherwise lower rate of depreciation लगेगा। नेक्स्ट कैटेगरी है शिप्स की, कि अगर आपका जो बिजनेस है उसमें शिप आप यूज करते हैं तो 20% का depreciation. उसके बाद नेक्स्ट है एयरक्राफ्ट, बुक्स, कंप्यूटर या फिर लैपटॉप है तो 40% की रेट से depreciation मिलेगा। नेक्स्ट है विंड मिल्स एंड इक्विपमेंट्स। अगर आपने विंड मिल्स या इक्विपमेंट्स लगवाए हैं तो अगर आपके थर्टी फर्स्ट मार्च 2014 तक के इक्विपमेंट्स हैं तो 15% की रेट से depreciation आप चार्ज कर सकते हो। लेकिन अगर आपने थर्टी फर्स्ट मार्च 2014 के बाद से अगर आपने उनको इंस्टॉल किया है तो फिर आपको हायर रेट से depreciation मिलेगा जो कि 40% है। इसके बाद है पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स। अगर आपने पॉल्यूशन कंट्रोल करने के लिए इक्विपमेंट्स लगवाए हैं तो उसमें भी 40% का depreciation है। अगर कोई और प्लांट एंड मशीनरी है जिसका नेम हमने स्पेसिफाई नहीं किया, तो अगर आपका क्वेश्चन बिल्कुल साइलेंट है, आपको कुछ भी नहीं बताता कि प्लांट एंड मशीनरी कौन से टाइप की है, तो आप बिना कुछ सोचे 15% का depreciation लगा देंगे। ठीक है, तो अदर प्लांट एंड मशीनरी के केस में हमारा 15% का depreciation रहेगा। और लास्ट कैटेगरी है इंटेंजिबल एसेट्स। इंटेंजिबल एसेट्स हमने बोला था कि कौन सी होती है, टेक्निकल नो how हो गया, पेटेंट्स, कॉपीराइट्स, तो इस टाइप की अगर आपकी एसेट है तो उसमें हमारा जो रेट ऑफ depreciation रहेगा वो रहेगा 25% का। So 25% is the rate of depreciation for intangible assets. Next है मेथड ऑफ depreciation. अब देखिए, जब हमने इलेवेंथ क्लास में अकाउंट्स सीखा था तो उस टाइम पे हम depreciation वाले चैप्टर में देखते थे कि हमारे जो मेथड्स होते हैं वो काफ़ी सारे होते हैं। लाइक स्ट्रेट लाइन मेथड था, रिटन डाउन वैल्यू मेथड था, मशीन आवर रेट था, एंड यूनिट प्रोडक्शन मेथड होता है, sum of years digit method होता है। तो काफ़ी सारे मेथड्स हमारे पास अवेलेबल होते हैं जिनसे हम depreciation कैलकुलेट कर सकते हैं। बट Income Tax ने स्पेसिफिकली बता दिए हमें दो रेट्स जो कि हमें यूज करने हैं, या तो S L M straight line method या फिर डब्ल्यू डी वी जो है रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड। इन्होंने बोला कि अगर आपका जो बिजनेस है वो पावर जनरेशन और जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन है, यानी कि अगर आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हो या फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट भी करते हो और उसको डिस्ट्रीब्यूट भी करते हो, तो फिर आपको हम एक ऑप्शन देते हैं कि या तो आप एस एल एम चूज करो या फिर आप डब्ल्यू डी वी चूज करो। और आपने जोन सा भी मेथड एक बार यूज किया, आपको फॉर एवर आपको वही मेथड यूज करना है। तो इधर you can use, either you can choose S L M और W D V, but once a method is adopted you have to continue it forever. तो दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हैं।
बाकी जो बिजनेसेस बचे अदर देन पावर जनरेशन और डिस्ट्रीब्यूशन, तो बाकी जो बिजनेसेस बचे उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, उनको कंपलसरी डब्ल्यू डी वी ही अडॉप्ट करना है। तो देखिए ये जो मेथड अडॉप्शन है ये सिर्फ Income Tax की कैलकुलेशंस के लिए है कि एज पर Income Tax हमारा प्रॉफिट कैलकुलेशन क्या होगा। अकाउंट्स में आपके पास फुली फ्रीडम है, अकाउंट्स के हिसाब से आप चाहे डब्ल्यू डी वी लगाओ, चाहे एस एल एम लगाओ, चाहे जो मर्जी रेट ऑफ depreciation लगाओ, हमें उसमें प्रॉब्लम नहीं है। आप अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट जैसे मर्जी प्रिपेयर करो। लेकिन अब जब हम Income Tax के अकॉर्डिंग प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे, नेट प्रॉफिट, तो उसके लिए जो हमारा मेथड ऑफ depreciation होगा वो डब्ल्यू डी वी ही होना चाहिए और वो भी उन्हीं रेट से depreciation लगाना है जो हमने स्पेसिफाई किया। अकाउंट्स में आप जो मर्जी करो। सो, अगर आप पावर जनरेशन में है तो एस एल एम या फिर डब्ल्यू डी वी ऑप्शन आपका है, और अगर आप कोई और बिजनेस में हैं, चाहे आप किसी भी बिजनेस में हो, तो आपको डब्ल्यू डी वी ही कंपलसरी फॉलो करना है। नेक्स्ट है एस एल एम मेथड। अब देखिए एस एल एम मेथड सबको पता ही है कि depreciation जिस पे भी हम कैलकुलेट करते हैं एसेट पे, वो कॉस्ट ऑफ द एसेट पे हमेशा कैलकुलेट होता है और उसी रेट पे कैलकुलेट होगा जो कि एक्ट ने स्पेसिफाई किया है। तो जो भी एक्ट ने बताया, फॉर एग्जांपल 10% रेट बताया, तो हमेशा कॉस्ट का 10% जो होगा वो हमारा depreciation हो जाएगा उस ईयर के लिए। नेक्स्ट है W D V method. This method apply on block of assets, यानी कि ये मेथड अप्लाई होता है ब्लॉक ऑफ एसेट्स के ऊपर। अब ब्लॉक ऑफ एसेट्स क्या होता है? तो block of asset means group of assets having same rate and same class of asset, यानी कि वो एसेट्स का ग्रुप जिनके सेम रेट है और जिनका सेम क्लास है। अब इसे एग्जाम्पल से समझते हैं कि ब्लॉक ऑफ एसेट का मतलब क्या हुआ। तो देखिए आपके पास मान लीजिए कि दो बिल्डिंग है, building in area 1 and building in area 2। तो हमें पता है कि ये दोनों बिल्डिंग्स जो है अगर वो रेजिडेंशियल नहीं है, साथ ही साथ ये दोनों टेम्पररी स्ट्रक्चर भी नहीं है, तो यानी कि अदर बिल्डिंग्स हो गई। अदर बिल्डिंग्स है तो हम इन दोनों का एक ग्रुप बना देंगे, क्योंकि इनका जो depreciation है वो सेम है। दोनों का depreciation कितना था, 10% का depreciation है, और दोनों ही एक ही क्लास को बिलोंग करती है, बिल्डिंग को ब्लॉक कर, अ, बिलोंग करती है, तो हम इनका एक ब्लॉक बना देंगे जिसको हम नाम दे देंगे बिल्डिंग 10% ब्लॉक। तो इसी तरीके से अगर आपके पास अलग-अलग एसेट्स हैं जो कि सेम क्लास की है, जैसे प्लांट एंड मशीनरी है, तो आपके पास अगर सारे के सारी मशीन्स जो है वो 15% की मशीनरी है, तो आप सबको एक ब्लॉक बना देंगे और उसका नाम रख देंगे प्लांट एंड मशीनरी 15%। सिमिलरली आपके पास मोटर व्हीकल है, तो मोटर व्हीकल जितनी भी मोटर व्हीकल है अगर आप उन्हें अपने बिजनेस के लिए यूज करते हो, not for the purpose of plying them on the road, आप उन्हें ओला उबर नहीं है आपकी वो, तो आपकी वो बिजनेस में you help करती है, तो आप उनका एक अलग से ब्लॉक बना दोगे। और जिन क्यों, क्योंकि वो सेम क्लास को बिलोंग करती है, वो सब मोटर व्हीकल है और उनके ऊपर सेम रेट जो है वो चार्ज होता है, तो हम उनका एक ब्लॉक बना देंगे। तो जो भी depreciation की कैलकुलेशंस होंगी वो उस ब्लॉक ऑफ एसेट्स के ऊपर होंगी, ना कि इंडिविजुअल एसेट्स के ऊपर।
नेक्स्ट है 180 डेज फंडा। अब देखिए यहाँ पे मैंने फंडा वर्ड इसलिए यूज़ किया है क्योंकि एग्जाम में जब हम क्वेश्चन करते हैं तो हम भूल जाते हैं, तो फंडा वर्ड थोड़ा सा अटपटा है, तो आपको जैसे ही आप क्वेश्चन देखेंगे तो आपको कुछ याद आ जाएगा कि मैम ने कुछ अलग से बताया था। तो देखिए इस रूल के अकॉर्डिंग क्या होता है, अगर आपने एसेट एक्वायर्ड किया है लेकिन अभी तक आपने उसको यूज़ करना स्टार्ट नहीं किया, तो जैसा मैंने पहले भी बोला था कि अगर आप एसेट ले तो आते हैं लेकिन आप उसको यूज़ करना स्टार्ट नहीं करते, तो जब तक आप यूज़ नहीं करेंगे तब तक आपको नो depreciation मिलेगा। तो asset acquired but not put to use means no depreciation shall be provided. Next है asset acquired and use for less than 180 days. अब उन्होंने बोला कि अगर आप 180 डेज से कम के लिए यूज करते हो तो फिर आपको हाफ रेट से depreciation मिलेगा। तो गवर्नमेंट कहती है कि अगर आप एसेट ला रहे हो और अगर आपने 180 डेज से कम यूज किया है तो फिर हम आपको हाफ रेट से depreciation देंगे, पूरा depreciation नहीं प्रोवाइड करेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल आपके पास बिल्डिंग है और आपने उसको 180 डेज से कम यूज़ किया, मान लीजिए आपने 100 डेज आपने उसको यूज़ किया, तो बिल्डिंग पे आपको पता है 10% का depreciation मिलता है, तो हम आपको 10% की जगह सिर्फ 5% का ही depreciation देंगे। अकाउंट्स में क्या करते थे, अकाउंट्स में जितने दिन बिल्डिंग यूज होती थी उतने दिन का depreciation मिलता था। अगर एक दिन भी बिल्डिंग यूज की है तो एक ही दिन का depreciation मिलेगा। बट Income Tax कहता है कि चाहे आप 180 डेज से जितना मर्जी दिन कम यूज करो, हम आपको 50% का depreciation देंगे। अगर आपने एक दिन भी बिल्डिंग यूज की तो आपको 50% का depreciation मिल जाएगा। तो अगर आप 31 मार्च तक की कैलकुलेशन करेंगे तो आप 30 मार्च को भी ले आओ बिल्डिंग, तो लेस देन 180 डेज है ना, तो आपको 50% depreciation मिल जाएगा। So this is the benefit in income tax. Accounts में जब आप कैलकुलेशन करोगे तो एक ही दिन का depreciation, बट Income Tax में सीधा 50% का depreciation मिल जाएगा। नेक्स्ट है asset acquired and use for 180 days और मोर। अब आपने एसेट एक्वायर्ड किया और 180 डेज या फिर उससे ज्यादा आपने उसको यूज किया, तो इन that case आपको फुल रेट का depreciation मिल जाएगा। तो आप क्या करोगे, एसेट लेके आओगे, जैसे ही आपके 180 डेज पूरे हो जाएंगे आपको पूरा depreciation मिल जाएगा। अगर आपके 180 डेज से कम है तो हाफ रेट से depreciation मिलेगा। नेक्स्ट है half rate depreciation is applicable only for first year. अब देखिए जो पहला साल है जिसमें आपने एसेट को यूज करना स्टार्ट किया, तो हमने बोला कि 180 डेज से अगर आपकी एसेट कम यूज होती है तो हम आपको हाफ रेट का depreciation देंगे। तो हमारा जो हाफ रेट का फंडा है वो सिर्फ पहले साल ही यूज होगा, यानी कि हमने कितने दिन एसेट को यूज किया वो सिर्फ जिस साल से आपने एसेट को यूज करना स्टार्ट किया आप उसी साल देखोगे। अगले साल अगर आपने एसेट को बिल्कुल भी यूज नहीं किया तो भी फर्क नहीं पड़ता, आपको पूरा depreciation मिलेगा। तो हमने एसेट को कितने दिन यूज किया आपने सिर्फ उसी साल में देखना है जिस साल में आपने एसेट को फर्स्ट टाइम यूज किया। तो मान लीजिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं कि आपने किसी एसेट को 2019 में एक्वायर किया 1 जुलाई को और आपने उसको 100 डेज के लिए यूज किया प्रीवियस ईयर 1920 में। तो देखिए 1920 के लिए हमें depreciation कितना मिलेगा, हाफ ईयर मिलेगा, हाफ रेट से depreciation मिलेगा। तो हमें जो भी हमारा रेट है उसका 50% depreciation मिल जाएगा प्रीवियस ईयर 1920 के लिए।
और अगर मैं प्रीवियस ईयर 2021 की बात करूं तो पूरा depreciation मिलेगा। क्यों? क्योंकि हमें जो depreciation के डेज हैं वो सिर्फ तभी काउंट करने हैं जो हमारा फर्स्ट ईयर है। तो फर्स्ट ईयर के बाद आप चाहे एसेट को यूज़ करो मत करो कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने सिर्फ पहले साल में देखना है कि क्या आपने एसेट को पुट टू यूज़ किया कि नहीं किया। अगर किया तो कितने दिन किया, 180 डेज या उससे कम। अगर 180 डेज से कम तो हाफ रेट depreciation, 180 days से ज़्यादा तो फुल रेट depreciation. उसके अगले साल आप एसेट को यूज़ करो मत करो कोई फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट है calculation of WDV for depreciation. अब depreciation कैलकुलेट कैसे करते हैं डब्ल्यूडीवी मेथड से। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या कैलकुलेट करना है, ओपनिंग डब्ल्यूडीवी। तो सबसे पहले आपने क्या देखना है कि जो हमारा लास्ट ईयर का बैलेंस बचा है, रिटर्न डाउन वैल्यू हमारी एसेट्स का, उनका ओपनिंग वैल्यू क्या है। तो आप ओपनिंग वैल्यू लिख देंगे, उसमें हम ऐड कर देंगे actual cost of assets purchase during the year, यानी कि जो भी एसेट्स मैंने अपने प्रीवियस ईयर में परचेज की है उनकी वैल्यूज को हम यहाँ पे एडअप कर देंगे। बट आपने यहाँ पे तीन कैटेगरीज बनानी है एसेट्स की। पहली कैटेगरी क्या होगी, put to use less than 180 days. क्यों मैंने अलग कैटेगरी बनाई? क्योंकि आपको पता है कि हमें जो डेट ऑफ depreciation मिलेगा वो depending upon number of days मिलेगा, तो हम कहीं आगे जाके गलती ना करें इसीलिए हम यहीं पे कैटेगरी बना लेते हैं ताकि हमें depreciation कैलकुलेट करते टाइम प्रॉब्लम ना आए। तो पहली कैटेगरी क्या हो जाएगी, put to use less than 180 days, कि हम अगर हमने 180 डेज से कम के लिए यूज किया तो हमें 50% depreciation लगाना है। उसकी जितनी भी एसेट्स ऐसी हैं जो 180 डेज से कम यूज हुई है उनका अमाउंट हम उसके सामने लिख देंगे। फिर नेक्स्ट कैटेगरी बनानी है put to use 180 days और मोर, ऐसी एसेट्स जो आपने 180 डेज या उससे ज़्यादा यूज की है, तो जितनी भी ऐसी एसेट्स होंगी उनका अमाउंट आप उनके सामने लिख दोगे सारी एसेट्स का एडअप करके। थर्ड कैटेगरी बनाओगे आप acquired but not put to use, यानी कि ऐसी एसेट्स जो आपने प्रीवियस ईयर में परचेज तो की लेकिन अभी तक आपने उनको पुट टू यूज किया ही नहीं है, अभी तक वो ऐसी की ऐसी रखी हुई है, तो ऐसी एसेट है तो आप उसे ब्लॉक में तो ऐड करोगे लेकिन आपको depreciation नहीं मिलने वाला। तो इसलिए हम उनकी वैल्यूज को ब्लॉक में लगाएंगे, एडअप करेंगे, लेकिन हम इस पर depreciation कैलकुलेट नहीं करने वाले। इसलिए ध्यान रखना है कि इसको जैसे आप इसके सामने अमाउंट लिखोगे तो पेंसिल से इसको काट देना, क्योंकि आपको इसके ऊपर depreciation नहीं लगाना। तो अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए कि आप एग्जाम में भूल ना जाओ, जैसे आप लिखो acquired but not to use, उसके आगे पेंसिल से कट कर देना कि मुझे इस पर depreciation नहीं कैलकुलेट करना। इन सब अमाउंट्स में से हम लेस कर देंगे money payable on sale of assets. अब देखिए यहाँ पे होना चाहिए था मनी रिसीवेबल। जब हम किसी एसेट्स को सेल करते हैं तो वह हमें एसेट्स पे पैसा मिलता है, हमें मनी वैल्यू रिसीव होती है, बट क्योंकि हमारे लॉ ने लिख दिया मनी पेबल तो हम भी यहाँ पे मनी पेबल ही लिख रहे हैं कि जब भी हम किसी एसेट को सेल कर देंगे अपने प्रीवियस ईयर में तो वो अमाउंट हमारी डब्ल्यूडीवी में से लेस हो जाना चाहिए। तो जो भी अमाउंट होगा हम अपनी टोटल वैल्यूज में से लेस कर देंगे तो हमें मिल जाएगा हमारी डब्ल्यूडीवी। तो मनी पेबल लेस हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें से लेस करेंगे WDV of assets transferred under slump sale. Slump sale क्या होता है कि जब हम अपने पूरे बिजनेस के किसी अंडरटेकिंग को सेल करते हैं, किसी पूरे पार्ट को हम सेल करते हैं, तो हम उसे बोलते हैं स्लम्प सेल।
तो अगर आपने अपने बिजनेस की स्लम्प सेल की है, अपने किसी पार्ट को पूरे का पूरा सेल किया है, तो जो भी एसेट्स आपने सेल की है उन सब की डब्ल्यू डी वी को आप यहाँ से माइनस कर दोगे। अगर आपको पता है कि आपके पूरे बिजनेस में आपके पास दो बिजनेस है जिसमें आपके पास दस एसेट्स है, पांच आपने ट्रांसफर कर दी, पांच अपने पास रख ली, तो आप जब डब्ल्यू डी वी कैलकुलेट करोगे तो पांच एसेट्स की जो डब्ल्यू डी वी है वो आप दस में से माइनस कर दोगे तो आपके पास पांच एसेट्स की डब्ल्यू डी वी बच जाएगी। तो ये होता है कि W D V of assets transferred under slump sale, तो उनकी जो वैल्यूज होंगी हमें वो वहां से माइनस कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, W D V of assets for depreciation. तो हमें पता चल जाएगा कि हमारी डब्ल्यू डी वी कितनी बच रही है एसेट्स की जिनके ऊपर हमें depreciation कैलकुलेट करना है। तो चलिए अब depreciation को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो मान लीजिए कि हमारे पास जो एसेट्स हैं उनकी डब्ल्यू डी वी जो है opening that is ten lakh rupees है। हमने ड्यूरिंग द ईयर एसेट और परचेज की फाइव लाख रुपीज़ की और हमने प्रीवियस ईयर में सेल्स की हैं टू लाख रुपीज़ की। हमने अपनी एसेट्स को यूज़ किया है टू हंड्रेड डेज़ के लिए, तो यानी कि वन एटी डेज से ज़्यादा यूज़ किया है, तो फुल रेट से depreciation मिलने वाला है। एंड जो रेट ऑफ depreciation हमारी एसेट के लिए एप्लीकेबल है दैट इज़ टेन परसेंट है। तो अब किस तरीके से हम depreciation कैलकुलेट करेंगे, तो देखिए मैंने यहाँ पे ओपनिंग डब्ल्यू डी वी आता है तो that is ten lakh rupees. इसमें हम ऐड कर देंगे परचेजेस ड्यूरिंग द ईयर, हमने परचेज की है फाइव लाख रुपीज़ की, तो फाइव लाख रुपीज़ ऐड कर देंगे। और हमने सेल किया है टू लाख रुपीज़ का, तो टू लाख रुपीज़ माइनस कर देंगे, तो हमारे पास डब्ल्यू डी वी कितनी बच जाएगी, थर्टीन लाख। तो थर्टीन लाख की डब्ल्यू डी वी के ऊपर हम depreciation कैलकुलेट करेंगे। सो depreciation it's ten percent, तो थर्टीन लाख का टेन परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा वन लाख थर्टी थाउजेंड। तो one lakh thirty thousand rupees अपना माइनस कर देंगे डब्ल्यू डी वी में से, तो हमारे पास नेक्स्ट ईयर के लिए डब्ल्यू डी वी कितना आ जाएगा, eleven lakh seventy thousand rupees. So this is the W D V for the next year. तो नेक्स्ट ईयर के लिए ओपनिंग डब्ल्यू डी वी बन जाएगा eleven lakh seventy thousand rupees. और इस साल का depreciation हम कितना क्लेम करेंगे, वन लाख थर्टी थाउजेंड रुपीज़। अब एक और एग्जाम्पल देखते हैं। तो देखिए मैंने डेटा सेम लिया है, opening W D V ten lakh rupees है, एसेट्स परचेज की है फाइव लाख की। अब यहाँ पे हमने क्या किया कि मैंने सारी की सारी जितनी भी एसेट्स थी, मेरी इस ब्लॉक ऑफ एसेट थी, जितनी भी मेरी उस ब्लॉक के अंदर एसेट्स थी, मैंने उन सबको सेल किया। तो जो ओपनिंग में मेरे पास पिछले साल की एसेट्स थी प्लस जो मैंने प्रीवियस ईयर में और परचेज की, उन सब अपने पूरे ब्लॉक को मैंने सेल कर दिया थर्टीन लैक्स में। तो इस केस में हमारा depreciation कितना कैलकुलेट होगा, तो देखिए यहाँ पे मैंने एसेट्स को यूज़ किया है टू हंड्रेड डेज के लिए, रेट ऑफ depreciation सेम लिया है मैंने टेन परसेंट का। तो सबसे पहले हम ओपनिंग डब्ल्यू डी वी लिखते हैं, तो मैंने ओपनिंग डब्ल्यू डी वी लिख दिया टेन लाख रुपीज़। इसमें हम परचेजेस को ऐड करते हैं तो फाइव लाख रुपीज़ की परचेज थी तो मैंने एडअप कर दिया। उसके बाद मनी पेबल कितना है, थर्टीन लाख है, तो थर्टीन लैक्स मैंने यहाँ पे लेस कर दिया क्योंकि हमारी सेल्स है।
अब देखिए यहाँ पे डब्ल्यू डी वी कितना बचेगा। एसेट्स की वैल्यू कितनी थी, 10 लाख की पहले थी, 5 लाख की और परचेज की तो 15 लाख हो गई। आपने 15 लाख की एसेट्स को 13 लाख में सेल कर दिया, तो यहाँ पे प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ? यहाँ पे हमें लॉस हो रहा है, 2 लाख का लॉस हो रहा है। तो यहाँ पे डब्ल्यू डी वी क्या बचेगा? डब्ल्यू डी वी हमारे पास आ जाएगा नील। क्यों डब्ल्यू डी वी नील आया? क्योंकि भैया मेरे पास एसेट्स ही नहीं है, मेरे पास उस बिल्डिंग वाले ब्लॉक में कोई एसेट ही नहीं बची, एसेट ही नहीं है तो मेरा डब्ल्यू डी वी क्या बचेगा? तो यानी कि मेरा जो डब्ल्यू डी वी बचेगा depreciation के लिए वो नील बचेगा, because all my assets in that block are sold. तो जब सारी की सारी एसेट सेल हो जाएंगी तो डब्ल्यू डी वी मेरा खाली हो जाएगा, कोई भी ब्लॉक नहीं बचा, सॉरी उस ब्लॉक में कोई भी एसेट नहीं बची। और अगर आपका डब्ल्यू डी वी नील है तो हमें पता है depreciation जो होता है वो डब्ल्यू डी वी पे निकलता है, तो if W D V is nil depreciation will also be nil, तो आपको कोई भी depreciation नहीं मिलने वाला। तो ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं होगा अकाउंट्स होता तो 4 दिन का भी depreciation मिलता, बट Income Tax ने बोल दिया कि जब ब्लॉक ही नहीं है, एसेट्स ही नहीं है, तो depreciation भी नहीं मिलने वाला, तो आपको कोई भी depreciation नहीं मिलेगा। और इस केस में हमारे पास क्या हो जाएगा, कैपिटल लॉस आ जाएगा 2 लाख रुपीस का, जो कि हमारा capital gain and capital loss वाले चैप्टर में टैक्सेबल होता है। तो 2 लाख रुपीस का हमारा कैपिटल लॉस आ जाएगा and no depreciation shall be provided, और ये वाला ब्लॉक जो है वो पूरा खाली हो चुका है। So this was all about section 32 depreciation. अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.